तो बокойत से ईलेक्टिसयान भाई लोग शलैप वाईपिंग या छात पेपिंग करना की टाइम में बहुत सारी गलती कर देते हैं जैसे कि इस तर्की से चाद में शलैप आपिंग करना के बाद बोब लोग सोचते हैं कि काम हो गया लेकिन slay piping के टाइम में भी कुछ कुछ ऐसे काम होते हैं जो कि बो लोग नहीं करते हैं या नहीं जनते हैं उसके बात जब while cutting करके pipe को दिवार में बिठाते हैं उस time में बहुत सारे दिक्कत आता है तो इस वीडियो में हम बहुत साभी गलती को दिखाएंगे और practically solve करके भी दिखाएंगे तो दोस्तो वीडियो को end तो जुरू देखना की क्योंकि नया electrician भाई के लिए बहुत ही help होने वाला है और यहां पर बहुत information देने वाले हैं और चले location पर चलके वीडियो को सुरू से start करते हैं तो दोस्तों यहां पर लेप टान लेते हैं हमारा location आ जाएगा तो आप लोग बोड़ ना हो जाओ इसलिए इस वीडियो को थोड़ा ब्लॉक टैप करते हैं तो यहां पहुंच गए है हमारा location पर तो चलिए दोस्तों यहां पर entry लेते हैं और यहां पर CD भी दिख रहा है तो चलिए direct chat पर चलते हैं सब्सक्राइस चलते यहां पर अदे से जादा योगेई थे तो पहले आप लोगो समझा देते कहां पर क्या रूम है तो हम जहां पर खड़े हुआ है एक गोडाउन रूम है और यहां पर सामने भी देख सकते हैं यह बीए गोडाउन है तो यहां पर चावाल गेहुं गाटा रखना के लिए रेसंदोघन का गोडाउन है चोधावाई भीस साइच का और एक लिभिंग एरिया है एक ट्रॉलियर प्लास्टर करने के बाद भी दिख जाता है इससे बचने के लिए जहां पर भी जितने आपको फाइप ड्रॉप करने हैं उसके मुताबिक दिवार को अच्छी तरगे से तोल लेना है और दूसरे गलती करते हैं चाद में जितने भी कंसिल बॉक्स या फैन बॉक्स बिटाते ह पूरा बरबाद हो जाता है जाम हो जाता है उसके बाद कुछ इस तरगे से केसिंग करना पड़ता है इस प्रॉब्लम की सेलूशन के लिए आपको जितने भी कंसिल बॉक्स या फैन बॉक्स को बिटाना है उसके अंदर प्लास्टिक या पेपार को मदद से अच्छी तरग से प्लास्टिक की मदद से जाम कर लिए ताकि भाई बेटर मिसिन चालने के बाद भी सिमेट की मसला जाके अंदर जाम ना हो जाए गलती नंबर त्री और एक गलती सबसे ज्यादा करते हैं छोटे बड़े सभी एलेक्ट्रीशन भाई लोग करते हैं क्योंकि इस तरगी से स प्रोब्लेम आता है और इस प्रोब्लेम का सौल्फ उनको जरूर करना चाहिए नहीं तो बाद में वाल काडिंग के टाइम बहुत ही दिक्कत आता है इन प्रोब्लेम की सौल्फ के बारे वाद करें तो इस तरीके से पाइब रूम डाइनिंग या आप किचन में जहां पर निकलावा है सही पाइप अलग ठलग रहता है तो सभी पाइप सब्सक्राइब करें पीन की मदद से या से अरिय की वैयार के मदद सेुझ साथ सवी पाइप को दिवार में अच्छी तरीके से बांद लेना है तो यहां पर आप देख सकते हैं हम सभी पाइप को एक साथ दिवार में अच्छी तरीक से बांद चुके हैं पाइप को दिवार में बिठाने के बाद फिर एक बार आपको चाद में चला जाना है पिर इस तर्के से प्लास्टिक को लेकर आप जहां पर बीजितना भी पाइप के लिए होल किये ते को तर्के से भाइप की होल को अच्छी तर्के से बंज कर लेना है नहीं तो ढईक के बाद मुसला जाके जाम हो जाएगा तो आपको वाल काइप करने के टाइम में बहुत दि करना है क्योंकि एक वारां हो जाएगा तो दूसरे पाईब सब्सक्राइब करें입니다 और जहां चहां पर आपको डाउट है कि पाइब हमारा पुछ रहा है वहां पी डाइस की मरत से सर्य को इस तरह किसे मोड देना है जल्दी करो मुझे पता है कि आप लोग नहीं करते वीडियो देखते हो लेकिन सब्सक्राइब नहीं करते इलाल कर बटा नहीं से दबाओ जल् सब्सक्राइब करना ताकि वीडियो अपलोड करते हैं आपके पास नोटिफिक्स पहले पहुंच जाए तो आज कली बास इतना ही सब्सक्राइब